नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi फ्रेंड्स और मैं आपका स्वागत करता हूं अपने इस वीडियो में। इस वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग Aryan Rock System के बारे में बात करेंगे। देखिए, Aryan rock system Dravidian rock system के बाद आया है। Dravidian Rock System को Carboniferous Rock System भी बोलते हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बनाया, Carboniferous Rock System में कोल का बनना शुरू हुआ था, ठीक है। और उसके बाद आता है आपका Gondwana rock system. Gondwana rock system Aryan rock system का एक पार्ट है। तो Aryan Rock System में Gondwana Rock System आएगा, Jurassic Rock System आएगा, Cretaceous Rock System आएगा जिसको deccan trap भी बोलते हैं। ये रीयूनियन आइलैंड के बाद एक हॉटस्पॉट था, वहां से एक्टिविटी की वजह से ये पूरा क्रेटेशियस सिस्टम deccan trap बना है हमारे पेनिनसुलर इंडिया में। और फिर Tertiary और Quaternary Rock System को हम लोग देखेंगे। तो ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ फ्रेंड्स। अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो तो मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। उसके साथ साथ ये वीडियो Hindi में फ्रेंड्स, अगर आप इसी वीडियो को इंग्लिश में देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी नीचे दिया हुआ है। अब देखिए, जो ये Aryan Rock System है ना, इसका बनना कार्बोनिफेरस पीरियड के बाद शुरू हुआ है, या आप कह सकते हो कि उसके एंड टाइम में इसका बनना शुरू हो गया था। इसमें Gondwana, Jurassic, Deccan trap, tertiary period आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Gondwana सिस्टम की। Gondwana सिस्टम का नाम Gondwana इसलिए पड़ा है क्योंकि ये गोंड जनजाति पे इसका नाम बेस्ड है। उसके बाद हम लोग उस पर भी आएंगे, पर पहले देखते हैं कि इस सिस्टम में बहुत ह्यूज कार्बन डिपॉजिट्स थे फ्रेंड्स। उस ह्यूज कार्बन डिपॉजिट्स की वजह से इन सिस्टम में बहुत सारा कोयला पाया जाता है, बट उस कोयले की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है जितना कि कार्बोनिफेरस पीरियड वाले कोयले की क्वालिटी है, क्योंकि वो पुराना है। और ये कंपेरेटिवली जो Gondwana पीरियड था वो कार्बोनिफेरस पीरियड के बाद में आया है, तो कोयले की क्वांटिटी कम थी, इसलिए इसमें जो कोल की क्वालिटी है ना वो कार्बोनिफेरस पीरियड के टाइम पे जो कोल बना था उससे कम है। इंडिया का जो मैक्सिमम कोल है वो इस Gondwana सिस्टम में मिलता है। लगभग अट्ठानवे परसेंट जो हमारे कोल डिपॉजिट्स हैं वो इस Gondwana सिस्टम के हैं। Gondwana सिस्टम इंडिया में कहाँ कहाँ मिलेगा? Raniganj, Jharia regions of Jharkhand, Damodar valley, फिर छत्तीसगढ़ की पेंच वैली में, मध्य प्रदेश में मिलेगा, गोदावरी वैली जो कि तेलंगाना में है वहां मिलेगा, वेस्ट बंगाल के राजमहल हिल्स में मिलेगा। तो इन इन जगहों पे Gondwana सिस्टम का कोल मिलता है। ज़्यादातर अट्ठानवे percent of the India coal is found in Gondwana system, ठीक है। इसमें दो सीरीज ऑफ रॉक्स आती हैं, दमुदा, पंचेत। इसमें बहुत ज़्यादा मैं घुस के नहीं बताऊंगा, काम भर की चीज़ें सिर्फ बता रहा हूँ। फिर इन रॉक्स में कोल के अलावा आपको बहुत सारे मेटलिक मिनरल्स भी मिलेंगे, आयरन मिलेगा, मैंगनीज मिलेगा, एंटीमनी मिलेगा, यूरेनियम मिलेगा। और इसका नाम Gondwana सिस्टम इसलिए रखा गया है क्योंकि गोंड जनजाति के नाम पे इसे Gondwana रखा गया। ये जो गोंड ट्राइब थी ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के रीजन की इंडिजीनियस लोग थे, इनको गोंड बोलते थे, उनके नाम पे ये सिस्टम पड़ गया Gondwana. अब ये बेसिकली जो Gondwana rocks थी, कौन सी रॉक्स थी? ये सेडिमेंट्री रॉक्स थी फ्रेंड्स, क्योंकि जो पुरानी रॉक्स थी ना उनकी वेदरिंग से सेडिमेंट्स आए, वो सेडिमेंट्स एजेंट्स ऑफ डेन्यूडेशन की वजह से जगह जगह पे गए, एक जगह पे इकट्ठे हुए, उन पे प्रेशर बढ़ा, कॉम्पैक्ट हो गए और अपने आप को सेडिमेंट्री रॉक्स में बदल लिया। अब रॉक साइकिल पे वीडियो भी मैं बना चुका हूँ फ्रेंड्स, अगर आपने रॉक साइकिल की मेरी वीडियोस देखी हैं तो ये सेडिमेंट्री रॉक्स का फॉर्मेशन आपको समझ में आ जाएगा। मेटामॉर्फिक इग्नियस जितने भी तरीके की रॉक्स हैं उनका फॉर्मेशन, एक दूसरे में ट्रांसफॉर्मेशन, ये सब मैं पहले ज्योग्राफी की वीडियोज़ में बता चुका हूँ। तो मेरी ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट को भी एक बार देख लीजिए जाके, आपको काफ़ी मदद मिलेगी उससे, ठीक है। तो ये जो आपकी Gondwana सीरीज की रॉक्स है, एक तरीके से सेडिमेंट्री डिपॉजिट्स हैं जो सिंक्लिनल ट्राउ में इकट्ठा होके बनी। अब सिंक्लिनल ट्राउ क्या है कि जो नीचे की तरफ सरफेस होती है, जैसे कि एक अनइवन सरफेस में जो ऊपर का पॉइंट है उसको एंटीक्लिनल बोलते हैं और जो नीचे का पॉइंट है उसको सिंक्लिनल बोलते हैं। तो सिंक्लिनल में इकट्ठे होने की वजह से सेडिमेंट्री डिपॉजिट्स के ये रॉक्स बन गई जो कि सेडिमेंट्री रॉक्स हैं। ये प्रोसेस Gondwana rocks के बनने का कब शुरू हुआ है? पर्मियन पीरियड में, जो कि 250 मिलियन ईयर्स पहले था। पर्मियन पीरियड और बाकी ये Jurassic, ट्रासिक, ठीक है, ये सब अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरी geological time scale वाली वीडियो को ज़रूर देखें, ठीक है। जितनी भी मैंने रॉक सिस्टम्स की वीडियो बनाई है उन वीडियोस को देखने से पहले टाइम स्केल यानी geological time scale वाली वीडियो को देखना मैंडेटरी है, तभी ये वीडियोस आपकी समझ में आएंगी, ठीक है। और जैसा कि मैं बता चुका हूँ, Gondwana में इंडिया का 98% कोयला मिलता है। ये कार्बोनिफेरस से यंग है, इसलिए इसका कार्बन कंटेंट लो है, इसलिए कार्बोनिफेरस कोल से कम सुपीरियर है, कम अच्छा है। और इसमें बहुत सारे रिच डिपॉजिट्स मिलते हैं कॉपर के, यूरेनियम के, आयरन ओर के, एंटीमनी के भी, ठीक है। अब हम Jurassic Rock System की बात करेंगे। देखिए Jurassic Rock System में इंडिया के वेस्ट और ईस्ट दोनों केस पे मरीन ट्रांसग्रेशन हुए, यानी पानी लैंड की तरफ अंदर आया है, जिसकी वजह से राजस्थान और कच्छ के इलाकों में शैलो वाटर डिपॉजिट्स आ गए हैं और आंध्र प्रदेश के गुंटूर और राजामुंद्री इलाकों में भी शैलो वाटर डिपॉजिट्स आ गए हैं। और उन डिपॉजिट्स के चलते कुछ rock system डेवलप हुए जिसमें लाइमस्टोन, शेल और सैंडस्टोन बना। तो ये सब Jurassic Rock System के टाइम पे हुआ था। फिर हम Cretaceous Rock System की बात करते हैं, deccan traps की बात करते हैं। तो हुआ क्या है फ्रेंड्स, देखिए इस चीज को समझने के लिए आपको जो मैंने पैंजिया कॉन्टिनेंट का ब्रेकअप वाली वीडियो बनाई है ना, उसको जाके देखिए। तो जब तक वो पैंजिया कॉन्टिनेंट के ब्रेकअप वाली वीडियो को आप नहीं देखोगे तो ये deccan traps और Cretaceous Rock System आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो लॉरेशिया और Gondwana लैंड, ठीक है, तो लॉरेशिया ऊपर की तरफ चला गया था। देखिए जब पैंजिया टूटा था तो दो भागों में बढ़ गया था, एक भाग नॉर्थ में था, एक भाग साउथ में था, ठीक है। तो नीचे वाले भाग से Gondwana प्लेट से टूटने के बाद, देखिए ऊपर लॉरेशिया बना था, नीचे Gondwana बना था, तो Gondwana प्लेट से टूटने के बाद जब इंडिया आपकी एशियन प्लेट से टकराने के लिए ऊपर चला तो अपने रास्ते में जब वो मदागास्कर के पास से निकल रहा था तो आज जहां पे रीयूनियन आइलैंड है ना, वहां पे एक रीयूनियन हॉटस्पॉट है फ्रेंड्स, ठीक है। तो उस रीयूनियन हॉटस्पॉट पे बहुत सारी हॉट वॉल्केनिक एक्टिविटीज हो रही थी। तो जब इंडिया उस रीजन से निकला तो अंदर का मैग्मा इंडिया के क्रस्ट को तोड़ते हुए ऊपर की तरफ बहुत सारा मोल्टन लावा मैग्मा को फैला दिया, जिसके चक्कर में वहां एक कह सकते हो कि आप लावा पूरी हर जगह पे फैल गया है, ठीक है ना, और वो सॉलिडिफाइड रॉक्स बन गया है। तो वहां पे जो मैग्मा है, ठीक है, और सॉलिडिफाइड रॉक्स पूरी बन गई हैं इस वॉल्केनिक इरप्शंस की वजह से। देखिए यहाँ पे इस फिगर में देखिए, इस फिगर में आप देखोगे फ्रेंड्स कि इंडिया जब इस जगह से बीत रहा था तो यहाँ पे रास्ते भर वॉल्केनिक एक्टिविटी होती रही, जिसकी वजह से मोल्टन मैग्मा अंदर से निकल के इस पूरे एरिया में फैल गया इंडिया के, ठीक है। और ये बसाल्टिक लावा पांच लाख स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में फैल गया। ये कच्छ, सौराष्ट्र, महाराष्ट्र, मालवा प्लेटू, नॉर्थ कर्नाटका, हर जगह पे फैल गया। और ये इसकी वजह से बन गए आपके deccan trap, इसी की वजह से बने ये deccan trap, ठीक है। तो ये एक अलग तरीके का rock system है जिसको Cretaceous rock system बोला जाता है, जो इस वॉल्केनिक एक्टिविटी की वजह से बने हैं जब इंडिया की प्लेट आपकी रीयूनियन हॉटस्पॉट के ऊपर से निकल रही थी। इन डेक्कन ट्रैप्स की जो हाइट है, जो थिकनेस है, वो वेस्ट टू ईस्ट घटती है, यानी वेस्ट पे ज्यादा है, ऑब्वियसली बात है वहां पे ज्यादा ये वॉल्केनिक एक्टिविटी थी और ईस्ट पे थोड़ी सी कम हुई। तो, तो वेस्ट में इसकी हाइट लगभग 3000 मीटर, थिकनेस लगभग 3000 मीटर तक भी जाती है। जैसे जैसे ईस्ट में जाएंगे 150 मीटर तक भी चली जाती है। साउथ में लगभग 800 मीटर इसकी थिकनेस है। और जब ये डेक्कन ट्रैप्स बन गए, जब ये Cretaceous rock system बन गई, वो रॉक्स जो कि नीचे के मैग्मा और वॉल्केनिक इरप्शन की वजह से बनी, जब उसकी वेदरिंग शुरू हुई तो वेदरिंग और इरोजन होने के बाद, ठीक है, एक नए तरीके का सॉइल बना जो कि इन रॉक्स की वेदरिंग की वजह से बना है, जिसको हम बोलते हैं black cotton soil, regur soil. उस ब्लैक कॉटन सॉइल में बहुत सारी कॉटन की खेती होती है, इसलिए इसका नाम है ब्लैक कॉटन सॉइल, क्योंकि कॉटन की खेती के लिए बिल्कुल परफेक्ट सॉइल है, इसको रेगुर सॉइल भी बोलते हैं, ठीक है। rock system की हम बात करेंगे फ्रेंड्स। देखिए tertiary rock system Cenozoic era में आता है। सेनोजोइक एरा के बारे में जानना है तो geological time scale वाली वीडियो देखिए, वहां पे मैंने सारे एरा, एपॉक्स, पीरियड सब कुछ समझा रखा है, तो उस टाइम स्केल वाली वीडियो को जरूर देखिएगा। ये सेनोजोइक एरा दो भागों में बटा हुआ था, क्वाटरनरी और Tertiary, ठीक है। ये जो Tertiary पीरियड शुरू हुआ था 66 मिलियन ईयर्स पहले शुरू हुआ था। ये जो 66 मिलियन ईयर्स है, फिर 2.588 मिलियन ईयर्स आएगा इस Tertiary क्वाटरनरी में, ये मैंने वहां समझाया है। तो इस Tertiary सिस्टम में क्या क्या बना है हमारे इंडिया में? कश्मीर के कारेवास जहां पे सैफरॉन की खेती होती है, भांगर और खादर जो कि गैंगेटिक प्लेन्स के फीचर्स है वो भी बने हुए हैं।
ठीक है, Gondwana लैंड का टूटना फाइनली इस एरा में शुरू हुआ और जो टेथिस सी बना था वो हिमालय में कन्वर्ट हुआ इसी एरा में, ठीक है, सेनोजोइक एरा में। और आज में जो टेरेसेस हैं, जो बेसिन्स हैं आपके झेलम के, नर्मदा के, ताप्ती के, गोदावरी के, कृष्णा के, कावेरी के, वो भी इसी पीरियड्स में बने हैं फ्रेंड्स। और इस पीरियड की रॉक्स आपकी कच्छ के कोस्ट पे आपको नजर आ जाएंगी। तो थोड़ा थोड़ा फ्रेंड्स इन सब के बारे में मैंने आपको आइडिया दे दिया है। I hope ये वीडियो आपको समझ में आ गई हो। सबसे जरूरी था Deccan trap, Cretaceous rock system, जो कि आपको ठीक ठाक समझ में आ गया होगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ इन वीडियोस को शेयर करें। Thank you for watching this video friends, have a great day, good bye, पढ़ते रहिए।